Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आज आपको मार्केट में गिरावट क्यों देखने को मिली और इतने दिनों से आपको कंसोलिडेशन क्यों देखने को मिल रहा है मार्केट के अंदर। तो ये पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपको रोज इसी तरीके की अपडेट चाहिए तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको रोज ये सारी अपडेट हमारे चैनल के ऊपर मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, आज आपको पता होना चाहिए कि यूएसए में जो फेडरल चेयरमैन है, मतलब जो फेड रिजर्व के चेयरमैन हैं पॉवेल, उनका आज स्पीच है, मतलब वो कमेंट्री देने वाले हैं इकोनॉमी के ऊपर, और जो बॉन्ड यील्ड है वो क्या बढ़ेगी या आने वाले समय में कम होगी। देखिए दोस्तों, वैसे आप सभी को पता होना चाहिए कि यूएस में अभी हर अमेरिकन को 1400 डॉलर्स मिले हैं। अब देखिए, हर अमेरिकन को लगभग एक लाख रुपए 1400 डॉलर्स इंडियन करेंसीज में होते हैं। तो देखिए, अगर हर बंदे को एक लाख रुपए मिले तो सीधी बात है कि वो स्पेंडिंग ज़्यादा होगी, मतलब थोड़ा सा खर्चा बढ़ेगा। तो देखिए, अगर खर्चा बढ़ेगा तो उससे क्या होगा, उससे सीधी बात है कि अगर फ्री मनी प्रिंट हुआ है, अगर करेंसी मार्केट में ज़्यादा फैला है, तो उससे सीधी बात है कि आपको आने वाले समय में इन्फ्लेशन बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो देखिए, अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो सीधी बात है कि वहाँ पर की जो यूएस गवर्नमेंट है वो वहाँ पे इन्फ्लेशन को रोकने के लिए वापस वहाँ से बॉन्ड डील्स बढ़ाएगी। तो बॉन्ड डील्स बढ़ेगी तो उससे क्या होगा, उससे लोग आकर उनके बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करेंगे। इन्वेस्ट करेंगे तो जो पैसा पहले दूसरी चीज़ों में खर्च होता वो खर्च नहीं होगा, वो बॉन्ड डील्स की तरह वापस गवर्नमेंट के पास ही वो पैसा आ जाएगा। इससे क्या होगा, जो इन्फ्लेशन होगा उसकी रेट कम हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पर ये बॉन्ड डील्स को बढ़ाया जा रहा है। लेकिन देखिए, मेरे ख्याल से इसमें कोई नेगेटिव वाली बात नहीं है। देखिए, जो फेडरल चेयरमैन है वो अगर बोलते भी हैं कि अगर आने वाले समय में इन्फ्लेशन बढ़ सकता है, देखिए मेन रीजन यही है कि आज इनका जो स्पीच है उसकी वजह से सबको ऐसा लग रहा है कि एक नेगेटिविटी मार्केट में देखने को मिल सकती है। तो उसकी वजह से आपको ल-, पिछले पाँच छः दिन से अगर आप देखोगे, लगभग हफ्ते भर से देखोगे तो मार्केट लगातार कंसोलिडेट ही कर रहा है। तो उसका रीजन यही है कि कब से ये पॉवेल का जो स्पीच है जो आज होने वाला है उसकी एक वेट वेटिंग है। देखिए, जो इंडिकेशंस होंगे वो तो हमको आज डाउ जोन्स में देखने को मिल जाएंगे, रात को क्या इंडिकेशंस है, क्योंकि लगभग उसी समय उनका स्पीच है। ओके दोस्तों, हाँ रही बात इस स्पीच के ऊपर, देखिए मेरे ख्याल से तो कोई नेगेटिविटी नहीं रहेगी। अगर नेगेटिविटी रहती भी है, अगर वो बोलते भी है कि आने वाले समय में इन्फ्लेशन बढ़ सकता है, देखिए इन्फ्लेशन तो बढ़ेगा क्योंकि हर अमेरिकन को वहाँ पे एक लाख रुपए मिले, तो देखिए अगर हर अमेरिकन को एक लाख रुपए मिले, सीधी बात है स्पेंडिंग बढ़ेगी, स्पेंडिंग बढ़ेगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगा और बॉन्ड यील्ड भी आपको हो सकता है आने वाले समय में बढ़ेंगे। लेकिन देखिए अगर बॉन्ड यील्ड बढ़ रही है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो उसका मतलब क्या है, देखिए लोगों के पास पैसा है, अगर लोगों के पास पैसा है तभी वो खर्च कर रहे हैं। तो देखिए अगर लोगों के पास पैसा होगा वो खर्च करेंगे तो जो बिजनेस है वो फिर से चलने लग जाएंगे।
जो बिजनेस इतने टाइम से रुके हुए हैं उनमें एक अच्छी खासी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो देखिए इससे क्या होगा, आने वाले समय में जो भी बिजनेस है उनकी अर्निंग्स आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। और देखिए अगर बिजनेस की अर्निंग्स बढ़ेगी तो सीधी बात है कि प्रॉफिटेबिलिटी भी उनकी बढ़ेगी। प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी तो क्या होगा, उससे उसका अर्निंग पर शेयर बढ़ेगा, अर्निंग पर शेयर बढ़ेगा तो सीधी बात है कि प्राइस टू अर्निंग रेशियो कम हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। देखिए मेरे ख्याल से तो यहाँ पर आपको मौके ढूंढने चाहिए कि आपको इन्वेस्टमेंट के मौके ढूंढने चाहिए। यहाँ पे आपको ऐसा नहीं देखना चाहिए कि मार्केट गिर रहा है गिर रहा है मेरे को कुछ नहीं करना, ऐसा मेरे ख्याल से नहीं करना चाहिए। मैं तो यहाँ पे बिल्कुल पॉजिटिव हूँ और यहाँ पे हर इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन ढूंढ रहा हूँ। अब देखिए अगर आज आप मार्केट को देखोगे तो 14,721.30 पे यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है। अगर इसका हाई देखोगे आप तो वो 14,956 का इसका हाई है। लेकिन देखिए दोस्तों आज पूरे दिन मार्केट शुरुआत में कंसोलिडेट ही कर रहा था। शुरुआत में इसकी ओपनिंग की बात करें तो ओपनिंग थोड़ी सी पॉजिटिव हुई थी, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा वीकनेस ही शो कर रहा था, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे करके आज मार्केट गिरता रहा और उसके बाद यहाँ पे 721.30 पे मार्केट की क्लोजिंग हुई है। देखिए ऑलमोस्ट देखा जाए तो 1 से 1.26% की गिरावट हुई है। और एक अगर आप इसके लो के बारे में बात करेंगे तो ये देखिए 14,696 का इसने लो बनाया। तो इसका मतलब यही है कि 14,700 का एक क्रूशियल सपोर्ट मार्केट में बना हुआ है। एक 14,700 मतलब यहाँ पे 690 गया, 700 से नीचे गया, लेकिन वहां से एक अच्छा खासा बाउंस बैक देखने को मिला है। तो देखिए मेरे ख्याल से 14,696 यानी कि 700 का जो लेवल है वो एक अच्छा खासा सपोर्ट है। तो इसलिए इसके नीचे अगर मार्केट जाता है, मतलब लगभग अगर यहाँ से अगर 670 या 680 के लेवल तक चला जाता है तो मेरे ख्याल से आपको जल्द ही इसके अंदर आराम से 550 या 500 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। और देखिए अगर ऊपर के लेवल पे अगर हम मार्केट की बात करें तो हर बार 15,200, 15,300 के लेवल पे आपको प्रॉफिट बुकिंग होती हुई नजर आई है। तो इसीलिए जो लोग भी ऑप्शंस में काम करते हैं, फ्यूचर्स में काम करते हैं, तो उनके लिए ये बोलूँगा कि नीचे के लेवल के लिए 14,700 एक क्रूशियल सपोर्ट है। तो अगर 680 के नीचे जाता है तो थोड़ा सा आप शॉर्ट पोजीशन बनाने का सोच सकते हैं। अब ऊपर के लेवल पे मेरे ख्याल से अभी बुलिश पोजीशन कम से कम 15,000 के लेवल से पहले मेरे ख्याल से यहाँ पर कोई भी बुलिश पोजीशन बनाने को मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। ओके, और बाय the way अभी इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं। देखिए जो लोग भी इन्वेस्टर्स हैं, मेरे ख्याल से जो शेयर्स भी आपने बाय कर रखे हैं, अगर अच्छी कंपनी के शेयर्स हैं, आपको पता है ये गिरेगा तो आप और लेंगे, तो आपको पैनिक नहीं होना चाहिए। मेरे ख्याल से अगर आपके बाय प्राइस से वो कम पे हैं, मेरे ख्याल से आपको उनको डिप डिप में और खरीदते रहना चाहिए। मार्केट गिरेगा, ऐसा नहीं बोलो नहीं गिरेगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके आप अपने पोर्टफोलियो को बढ़ाते रहें, क्योंकि आने वाले समय में एट the and आपको वो बढ़ता हुआ नजर आएगा।
तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और हाँ दोस्तों, भले ही चाहे पॉवेल का स्पीच जो भी है, भले ही इन्फ्लेशन थोड़ा सा बढ़ जाए, थोड़ा सा आपको बॉन्ड यील्ड बढ़ते हुए नजर आएंगे, लेकिन ये सब ग्रोथ के इंडिकेशन है जो कि आप इग्नोर नहीं कर सकते। बॉन्ड यील्ड आज नहीं तो कल बढ़ेंगी, क्योंकि अगर इकोनॉमी में ग्रोथ होगी तो सीधी बात है कि बॉन्ड यील्ड बढ़ेगी। तो इसीलिए मेरे ख्याल से आपको पैनिक नहीं होना चाहिए। आपको मेरे ख्याल से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन ढूंढने चाहिए। अगर मार्केट इसको नेगेटिव लेता है तो मेरे ख्याल से अगर यहाँ पे जितनी भी गिरावट होती है प्लीज पैनिक मत होइए, आप प्लीज थोड़ी थोड़ी डिप डिप में खरीदारी करते रहिए। ओके दोस्तों, तो मैं होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रोज़ इसी तरीके की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, thank you, have a nice day.